अब हमने बात की थी ग्रामीण बस्तियों के वर्गीकरण पर, जिसमें हमने देखा स्थायित्व के आधार पर, कार्य के आधार पर और साथ ही साथ वहाँ पर आकृति के आधार पर। इन सब के अलावा हम देखेंगे कि कुछ जो ज्यामितीय आकृतियाँ होती हैं, जो कहीं पर कोई भी किसी भी प्रकार की, चाहे वो ग्रामीण बस्ती हो, नगरीय बस्ती हो, या सघन बसी हुई या प्रकीर्ण बस्तियाँ, स्थायी या अस्थायी बस्तियाँ हों, तो ये किसी न किसी एक ज्यामितीय आकृति का अनुसरण करती हुई बस्ती हैं। तो कुछ हाँ, इस प्रकार के प्रतिरूप जो हैं वो किसी क्षेत्र में विकसित हो जाते हैं। तो आइए हम बात करते हैं ग्रामीण बस्तियों के प्रतिरूप पर कि किस किस प्रकार के प्रतिरूप जो हैं वो ग्रामीण बस्तियों के देखने को मिलते हैं। ग्रामीण बस्तियों के प्रतिरूप पर हम देखें तो इसमें भी सबसे पहले हम देखते हैं जैसे विन्यास के आधार पर, मतलब जहाँ पर वो बस्ती, ग्रामीण बस्ती विकसित हुई है, कोई बस्ती मैदानी क्षेत्र में है तो उसे मैदानी बस्ती कह देंगे, या कोई पठार के ऊपर विकसित हुई है तो पठारी बस्ती हो गई, कोई किसी तटीय क्षेत्र में बसी हुई है तो उसे तटीय बस्ती। इसी प्रकार से कोई अगर मरुस्थलीय क्षेत्र में विकसित हुई है तो उसे हम मरुस्थलीय ग्राम की संज्ञा दे सकते हैं। तो ये हो गया विन्यास के आधार पर। इसके बाद हम देखते हैं कि कार्य के आधार पर ही कुछ ग्रामीण बस्तियों का नामकरण कर दिया जाता है। जैसे किसी ग्रामीण बस्ती बस्ती में हम देखेंगे कि मुख्य रूप से जो लोग हैं वो मछली पालन का ही कार्य करते हैं, वहाँ पर अधिकतर लोग जो हैं वो उसी कार्य में संलग्न हैं, तो उसे मछुआरा ग्राम की संज्ञा दे जा संज्ञा दे दी जाती है। इसके साथ ही साथ जैसे कहीं पर कोई लकड़ी का ही काम कर रहे हैं, लकड़ी काटने का ही काम कर किया जाता है, वहाँ पर रहने वाले जो लोग हैं तो उसे लकड़हारा ग्राम कह दिया जाता है। तो कार्य के आधार पर भी इन बस्तियों के प्रतिरूप हमें देखने को मिलते हैं और इन सभी के साथ हम देखेंगे कि कुछ ज्यामितीय आकृतियाँ होती हैं। ज्यामितीय आकृतियाँ के आधार पर ग्रामीण बस्तियों का वर्गीकरण। तो सबसे पहले हम देखते हैं रेखीय प्रतिरूप या लीनियर पैटर्न। लीनियर पैटर्न जैसा कि आप इस डायग्राम के माध्यम से देख भी पा रहे होंगे कि इस प्रतिरूप के जो गांव होते हैं वो किसी एक सड़क मार्ग हो गया या कोई रेल मार्ग है या कोई नदी प्रवाहित हो रही है, तो इन सड़क मार्ग, रेल मार्ग या नदी के समानांतर ही उसके दोनों छोरों पर बस्तियां या अधिवास जो हैं वो विकसित हो जाते हैं उसके समानांतर समानांतर। तो ये जो प्रतिरूप बनता है वो एक रेखीय प्रतिरूप या लीनियर पैटर्न की भांति विकसित हो जाता है, क्योंकि उस नदी, सड़क या रेल मार्ग के समानांतर ही जो बस्तियां हैं वो विकसित हुई हैं, तो एक रेखा के आकार की वो नज़र आती हैं, जिसके कारण उसे लीनियर पैटर्न की संज्ञा दी जाती है।
अब दूसरा हम देखते हैं इसी में क्रॉस या हाँ, चौक पट्टी। तो जहाँ कहीं भी आ, कोई मार्ग जो है वो चारों ओर से आकर एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं, तो वहाँ पर मतलब एक मार्ग सीधे गया हुआ है, इस डायग्राम से आप देख पा रहे होंगे कई मार्ग जो गए हुए हैं और उनके समानांतर और अन्य मार्ग दूसरे जो मार्ग हैं वो उन्हें समानांतर समानांतर 90 डिग्री पर या हम कहें कि समकोण पर काट रहे हैं, तो उसे क्रॉस या चौक पट्टी प्रतिरूप भी कहा जाता है। अगला है तारक प्रतिरूप। तो इस प्रतिरूप का निर्माण तब होता है जब किसी एक गांव में या उस गांव के केंद्र में कई दिशाओं से, अनेक दिशाओं से रास्ते जो हैं मार्ग आकर उस गांव के केंद्र में मिलते हैं, या फिर हम ये कहें कि एक गांव के केंद्र से अलग-अलग दिशाओं की तरफ अलग-अलग मार्ग जो हैं वो जाते हैं। तो ये जो आकृति बनती है वो एक तारे के प्रतिरूप का निर्माण हो जाता है, क्योंकि इन मार्गों के सहारे सहारे ही मकान जो है वो बनाए बना लिए जाते हैं मकान इन रास्तों के, इन मार्गों के दोनों छोरों पर। तो एक तारा प्रतिरूप का या एक स्टार लाइक पैटर्न का जो है वो निर्माण होता है, जिसे तारक प्रतिरूप की बस्तियां कहा जाता है। इसके अलावा हम देखते हैं टी शेप्ड पैटर्न या टी आकार की, टी आकार प्रतिरूप की जो बस्तियां होती हैं, तो ये बस्ती तब विकसित होती है या ऐसे क्षेत्र में विकसित होती है जहां पर एक मार्ग जो है वो दूसरे से लगभग आकर समकोण पर मिलता है। तो जो अंग्रेजी तो जो अंग्रेजी का टी अक्षर है, इस प्रकार की आकृति या प्रतिरूप का निर्माण होता है। फिर नेक्स्ट है आपका गोलाकार प्रतिरूप या सर्कुलर पैटर्न। तो इस प्रकार के पैटर्न का विकास उन क्षेत्रों में होता है जहां कहीं एक बड़ी झील या एक बड़ा तालाब हो और उस झील या तालाब के चारों ओर घर या अधिवास जो हैं वो विकसित हो जाते हैं। और जैसे जैसे हम इन झील और तालाब के बाहर की तरफ और बढ़ते जाते हैं तो हम देखेंगे कि उन पूरे क्षेत्रों में एक प्रकीर्ण बस्तियां जो हैं वो विकसित होती जाती हैं। तो इस प्रकार से जो बस्तियां विकसित होती हैं उसे गोलाकार प्रतिरूप या सर्कुलर पैटर्न की बस्तियां कहा जाता है। हम भारत में देखें तो स्पेशली पश्चिम बंगाल में हम चले जाएं या उत्तर प्रदेश में चले जाएं तो इस प्रकार के गोलाकार प्रतिरूप में बस्तियों का अधिक विकास वहां पर देखने को मिलता है।
अब फिर नेक्स्ट है युग्म या दोहरी आकृति। तो जब कभी भी किसी आ, कोई जो सड़क होती है वो नदी या नहर के द्वारा, या हम कहें जब कभी कोई जो एक सड़क होती है वो नदी या नहर को एक पुल के द्वारा पार करती है, तो सड़क और नदी दोनों के ही किनारों पर मकान जो हैं वो विकसित हो जाते हैं। और ऐसी जो बस्तियां होती हैं वो युग्म आकार या युग्म आकृति वाली बस्तियां कहलाती हैं। इन सभी पैटर्न के अलावा, प्रतिरूप के अलावा हमें कुछ और प्रतिरूप भी विकसित देखने को मिलते हैं, जैसे अर्धवृत्ताकार हो गया, क्रॉस आकार की हो गई, या फिर तीरनुमा पैटर्न हो गया, वाई पैटर्न में हो गया। वाई पैटर्न भी जहाँ पर दो मार्ग आकर मिल रहे हैं और वो जो दोनों मार्ग हैं वो किसी एक तीसरे मुख्य मार्ग पर जब आकर मिल जाते हैं तो इस प्रकार के वाई पैटर्न या वाई प्रतिरूप का विकास होता है। तो आ, हमें ग्रामीण बस्तियों में भी हम देखें तो चाहे वो सन्नत हो, सघन हो या प्रकीर्ण हो, स्कैटर्ड हो, हमें कुछ ये प्रतिरूप जो हैं ज्यामितीय आकार के इन बस्तियों के प्रतिरूप पर हमें नज़र आते हैं। इन सभी के अलावा भी आ, हमने देखा था कि भाई नियोजित बस्तियां भी मिलती हैं कुछ, जो जिन्हें हम आदर्श ग्राम की संज्ञा देते हैं। ये तो हो गई बात ग्रामीण बस्तियों की। अब हम चर्चा कर लेते हैं कुछ नगरीय बस्तियों पर। नगरों का विकास जो है वो एकाएक नहीं हो जाता है। पहले कोई भी बस्ती जो है वो छोटा पुरवा होती है, छोटा सा कस्बा होता है जिसमें पाँच छः से लेकर कुछ दस पंद्रह घर होते हैं। फिर धीरे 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 वो बस्तियां विकसित होती जाती हैं। कुछ दुकान, कुछ संबंधित व्यवसाय जो हैं वो वहाँ पर विकसित होते जाते हैं और वो फिर धीरे से एक नगरीय गांव, नगरीय कस्बा, फिर नगर, महानगर, इस प्रकार से विकसित होता जाता है। तो यदि हम प्राचीन समय से ही बात करें तो ये कोई नवीन घटना हम नहीं कह सकते नगरीकरण को। ये तो प्राचीन समय से ही चली आ रही है और इसके साक्ष्य हम कह सकते हैं जो हड़प्पा या मोहनजोदड़ो सभ्यता के जो नगर हैं, ये इसके प्रमाण हमें हमारे सामने प्रस्तुत करते हैं। यदि हम बात करें कि जो आधुनिक प्रकार का नगर है तो आधुनिक प्रकार के की जो पहली नगरीय बस्ती है इसे लंदन को माना जाता है। और लंदन की जो जनसंख्या थी वो 1810 में 10 लाख थी और यदि हम 1982 में चले जाएं तो विश्व के लगभग 175 नगर जो हैं वो ऐसे हो गए थे जिनकी जनसंख्या 10 लाख थी।
और इसी प्रकार से यदि हम 1800 की बात करें तो सन 1800 में विश्व की मात्र तीन प्रतिशत जनसंख्या ही नगरीय जनसंख्या थी। और अगर वर्तमान समय में देखें तो इसमें इतना चेंज आ गया है कि वर्तमान में ये संख्या बढ़कर 48 परसेंट हो गई है। तो नगरीय बस्तियों का जब हम वर्गीकरण करते हैं या हम ये कहें कि ऐसे कौन से आधार बनाएँ कि हम पहचान कर पाएँ कि ये बस्ती ग्रामीण है या नगरीय है, तो नगरीय बस्तियों के वर्गीकरण के लिए कुछ आधार जो हैं वो आ, हमारे सामने प्रस्तुत है, लेकिन आ, इसमें भी भिन्नताएँ हैं। मतलब आ, ऐसी कोई आ, ये कॉमन नहीं है कि हर देश में एक ही आधार को फॉलो किया जाए या माना जाए। ये अलग-अलग देशों में अलग-अलग आधार जो हैं वो नगरीय बस्तियों के रखे गए हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं जनसंख्या। जनसंख्या का आकार जो है वो नगरीय अधिवास के वर्गीकरण का प्रमुख आधार होता है, या हम कहें कि नगरीय अधिवास की श्रेणी में आने के लिए जनसंख्या की एक निचली सीमा है और वो अलग-अलग देशों में अलग-अलग है। अगर हम भारत में देखें तो एग्जाम्पल के लिए भारत में ऐसी बस्तियाँ या ऐसी नगरीय बस्तियाँ जिन जिनकी जनसंख्या जो है वो 5000 से अधिक है, उसे हम नगरीय अधिवास की श्रेणी में लेकर आते हैं। दूसरा है व्यावसायिक संरचना, मतलब किसी भी अधिवास या बस्तियों में किए जाने वाले कार्य के आधार पर भी हम उसे नगरीय अधिवास या ग्रामीण अधिवास की श्रेणी में लेकर आते हैं। तो आ, कई देशों में आ, देखें कि व्यावसायिक संरचना को भी आधार माना गया है और जैसे हम भारत में बात करें तो हमारे भारत में कम से कम पचहत्तर प्रतिशत जो जनसंख्या है, पचहत्तर प्रतिशत या उससे अधिक जनसंख्या गैर कृषि कार्यों में संलग्न होनी चाहिए। ऐसे अधिवासों को हम नगरीय अधिवास की श्रेणी में लेकर आते हैं। और ऐसे ही हम इटली में चले जाएं तो इटली में लगभग 50 प्रतिशत को आधार माना गया है, मतलब ऐसी जनसंख्या, ऐसी 50 प्रतिशत जनसंख्या जो गैर कृषि कार्यों में संलग्न है, तो वहाँ पर ऐसे अधिवासों को, ऐसे नगरीय अधिवासों अधिवासों को नगरीय अधिवास की श्रेणी में रखा जाता है। फिर है प्रशासन। तो नगरों का जो विभाजन है या इनका जो वर्गीकरण है, वहाँ पर किए जाने वाले जो प्रशासनिक कार्य हैं, तो प्रशासनिक आधार को भी वर्गीकरण का मुख्य आधार माना गया है। जैसे भारत की ही हम बात कर ले तो भारत में वे सभी अधिवास जहाँ पर कि जैसे नगर पालिका है या छावनी बोर्ड है या जो अनुसूचित नगरीय समितियाँ होती हैं, जहाँ पर भी इस प्रकार के प्रशासन से संबंधित कार्यालय या कार्य किए जाते हैं, उन्हें नगरीय अधिवास की श्रेणी में रखा जाता है।
फिर है जनसंख्या घनत्व। तो जनसंख्या के आकार के साथ ही साथ वहाँ पर जनसंख्या का जो घनत्व है वो भी नगरीय अधिवास के वर्गीकरण का एक प्रमुख आधार है। और यदि हम भारत में बात करें तो हमारे भारत में जनसंख्या घनत्व जो है वो 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर या इससे भी अधिक होना चाहिए और ऐसे अधिवासों को नगरीय अधिवास की श्रेणी में रखा जाता है। मतलब व्यावसायिक संरचना की जो हमने बात की, प्रशासन से संबंधित व्यवस्था की बात की, जनसंख्या के आकार जिसको हमने देखा था 5000 या उससे भी अधिक जनसंख्या जो है, ये सभी आधार जो है वो हमारे भारत में नगरीय अधिवास की श्रेणी के लिए रखे गए हैं। तो ये हो गया नगरीय अधिवास और उसका वर्गीकरण कैसे किया जाए, क्या-क्या आधार हो सकते हैं। तो इन सबके नगरीय अधिवासों का जब हम वर्गीकरण करते हैं उनके आकार और प्रशासन से संबंधित व्यवस्था, व्यावसायिक संरचना के आधार पर, तो इस इनके आकार के आधार पर भी इनका विभाजन किया जाता है। जैसे कि पुरवा या टोला है जिसे हैमलेट कहा जाता है, फिर नगरीय गांव या अर्बन विलेज, कस्बा या जिसे हम टाउन कहते हैं, नगर या जो सिटी कही, सिटी कही जाती है, महानगर या मिलियन सिटी जिनकी जनसंख्या 10 लाख हो उसे हम मिलियन सिटी कहा, मिलियन सिटी कहते हैं, और मेगा सिटी। ये कुछ नगरीय अधिवास के वर्गीकरण हैं, तो इन पर भी हम एक एक करके चर्चा कर लेते हैं। जैसे पहले आता है पुरवा या जिसे हम हेमलेट कहते हैं। इस प्रकार की जो बस्तियां होती हैं वो आ, हमारे भारत में देखने को नहीं मिलती। यदि हम विश्व के संदर्भ में बात करें तो हम देखेंगे कि मुख्य रूप से इस प्रकार की बस्तियां जो हैं वो उत्तरी अमेरिका में ही आ, देखने को मिलती हैं। और हम ये कह सकते हैं कि उत्तरी अमेरिका में मिलने वाली एक ये आ, छोटे आकार की नगरीय बस्ती होती है, जहाँ जो ना तो पूरी तरह से नगरीय सुविधाओं वाली होती है या हम इसे पूरी तरह से नगरीय बस्ती भी नहीं कह सकते और ना ही पूरी तरह से ग्रामीण बस्ती। ये दोनों का एक मिक्स स्वरूप कह सकते हैं और इसका जो संबंध है वो बड़े-बड़े कृषि फॉर्म जो होते हैं उनसे इनका संबंध होता है। और यहाँ पर इन फार्मों में वे जो, जो लोग कार्य करते हैं वो आसपास के ही नगरीय लोग होते हैं और इनका संबंध जो है वो आसपास के गांव से होता है। या हम ये कहें कि हमने देखा कि दोनों की ही विशेषताएं, चाहे वो ग्रामीण अधिवास हो या फिर नगरीय अधिवास, दोनों की ही विशेषताएं जो हैं वो इसमें देखने को मिलती हैं। ये इन किसानों के निवास स्थान यहाँ पर नहीं होते, लेकिन इन पूर्वों को वहाँ किए जाने वाले जो मुख्य कार्य हैं वो वहाँ पर जो आसपास की ग्रामीण बस्तियाँ होती हैं उनकी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए यह जो कार्य है वो किए जाते हैं। तो पहला सबसे छोटी इकाई इसकी होती है हेमलेट या पूर्वा। दूसरा नगरी या बाजार ग्राम, या हम जिसे अर्बन विलेज भी कहते हैं। तो उत्तरी अमेरिका में ही हम इसे देखें, मुख्य रूप से जो कृषि निवास होते हैं या जिसे हम फार्म स्टेट भी कहते हैं, इससे संबंधित जो भी व्यावसायिक केंद्र होते हैं उन्हें इस प्रकार के नगरीय गांव की श्रेणी में रखा जाता है। और इस प्रकार के जो नगरीय गांव होते हैं, यहाँ पर जो अलग-अलग प्रकार के छोटे बड़े दुकान होते हैं, कुछ कार्य करने वाले जो अलग-अलग प्रकार के कारीगर होते हैं, जैसे लकड़ी का कार्य करने वाले या कपड़ों में कसीदाकारी करने वाले या जो दलाल होते हैं और अन्य जो बिजनेस या व्यवसाय करने वाले लोग इस प्रकार के अर्बन विलेज या नगरीय गांव में रहते हैं। यहाँ जो कृषि कार्य करने वाले जो कृषि निवासी होते हैं, इनकी आवश्यकताओं की इन क्षेत्रों से पूर्ति की जाती है। मतलब कृषि का कार्य तो नहीं किया जाता, लेकिन जितने भी आसपास के जो यहाँ के ग्रामीण क्षेत्र के निवासी होते हैं, वहाँ पर इन नगरीय गांव में ऐसे कार्य किए जाते हैं जहाँ से इन आसपास के निकटवर्ती जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं वहाँ रहने वाले लोगों की जो नगरीय सुविधाओं से संबंधित आवश्यकताएं होती हैं। जैसे हमने बात की कि कोई कारीगर हो गया या दुकानदार हो गया, दुकान में मिलने वाली अलग-अलग टाइप की जो चीज़ें हो गई, ये सभी जो है इससे संबंधित जो व्यवसाय हैं वो आसपास के लोगों की आवश्यकताओं की, ग्रामीण लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। इसके बाद हम देखें कि अगर हम जनसंख्या की बात करें तो इन गांवों की जनसंख्या जो है वो लगभग डेढ़ सौ से लेकर 600 जनसंख्या तक यहाँ पर होती है। और मुख्य रूप से यदि हम देखें तो संयुक्त राज्य अमेरिका है, रूस है, रूस का, रूस पूरा परिसंघ हो गया, और इसके साथ ही साथ कनाडा और ऑस्ट्रेलिया, इन देशों में भी हमें इस प्रकार की बस्तियां देखने को मिलती हैं। इसके बाद है कस्बा। कस्बा जो होता है ये पुरवा और नगरी गांव से थोड़ा बड़ा होता है। यह हम कह सकते हैं कि कस्बा एक ऐसा क्षेत्र होता है जहां नाग, जो नागरिक कार्य होते हैं उनका महत्व बहुत ज़्यादा होता है और इन कस्बों में ही विशिष्ट प्रकार की क्रियाएं भी पाई जाती हैं जो और ऐसी क्रियाएं पाई जाती हैं जो सामान्य रूप से गांवों में नहीं मिलती। ये कस्बे जो हैं वो अधिकाधिक रूप से हम देखें या अधिकतर जो इस प्रकार के कस्बे हैं वो किसी सड़क या रेलवे स्टेशन के आसपास ही स्थित होते हैं और इसके कारण जो आसपास के जो केंद्र होते हैं, जो निकटवर्ती गांव जो होते हैं, ये इनके मुख्य केंद्र होते हैं और यातायात की सेवाओं से हम कह सकते हैं कि पूरी तरह से ये विकसित होते हैं। यहाँ पर यातायात की सुविधाएँ तो मिलती ही हैं, साथ ही साथ अगर हम बात करें तो डाकघर है, पुलिस स्टेशन है, स्कूल है, मेडिकल स्टोर्स हैं या मनोरंजन के अलग-अलग साधन, पिक्चर हॉल की बात करें या हम उद्यानों की बात करें, ये सभी जो हैं वो हमें इन कस्बों में मिलते हैं। यहाँ पर किसी भी प्रकार से म्युनिसिपल बोर्ड जो होता है या छावनी या छोटे नगर पालिका भी जो है वो यहाँ पर स्थापित हो जाते हैं इस प्रकार के कस्बों में। और अगर हम देखें तो इन कस्बों और नगरों में बहुत ही कम अंतर पाया जाता है। प्रायः हम देखेंगे कि ये जो कस्बे होते हैं यही समय के साथ और आगे अधिक विकसित होते जाते हैं और यही नगर का विकसित रूप ले लेते हैं या हम कहें कि एक नगर का आकार ले लेते हैं। इसके बाद होता है नगर या सिटी। सिटी भी हम कहें तो धरातल पर हमारे इस पृथ्वी की सतह पर हम कहें कि जो मानवीय क्रियाएँ अलग-अलग प्रकार की होती हैं, इन मानवीय क्रियाओं के से निर्मित एक विशिष्ट प्रकार का सामाजिक संगठन का केंद्र हम इसे मान सकते हैं और इसके द्वारा उन क्षेत्रों की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। ये एक नगर जो है वो अपने पूरे आसपास के जितने भी ग्रामीण क्षेत्र जो होते हैं या हम छोटे-छोटे जो कस्बे आसपास स्थित होते हैं, उन सभी की सेवाओं का, उनकी आवश्यकताओं को पूरा करने वाला एक प्रमुख केंद्र होता है। और इसका एक राज राजनैतिक हम कह सकते हैं, राजनैतिक भूमिका भी इसकी होती है, राजनैतिक विकास होता है और इसका कार्य क्षेत्र बहुत ज़्यादा विस्तृत होता है और अलग-अलग प्रकार के यहाँ पर जो लोग रहते हैं वो अलग-अलग प्रकार के कार्य करने वाले एक बहुधंधी क्षेत्र हम कह सकते हैं, जहाँ पर कार्यों की विविधता जो है या विशेषीकरण उसका देखने को मिलता है। सामान्य रूप से अगर हम कहें तो ये एक क्षेत्रीय केंद्र होता है जहाँ पर परिवहन की सुविधाएँ, उद्योग धंधे, खनिज और राजनैतिक और सामाजिक सेवाओं का भी एक केंद्र बिंदु होता है जो नगर होता है। यहाँ पर अलग-अलग प्रकार की हमने कहा है कि उद्योग धंधे तो है ही, धंधे या कार्यों में विशेषीकरण विविधता जो है वो देखने को मिलती है। फिर चाहे वो बिजनेस से संबंधित अगर हम दुकान की बात करें तो अलग-अलग प्रकार के दुकान हो गए, व्यापारिक केंद्र हो गए, वाणिज्यिक केंद्र या शिक्षण संस्थानों में भी हम कहें कि बहुत सारे चॉइसेस जो हैं, वेराइटियाँ यहाँ पर देखने को मिलती हैं। अलग-अलग प्रकार के प्रशासनिक कार्यालय भी यहाँ पर स्थित होते हैं और साथ ही साथ मनोरंजन के जो साधन हैं वो भी यहाँ पर हमें विकसित अवस्था में देखने को मिलते हैं जो नगर होते हैं।
नगर के बाद आता है आपका महानगर। महानगर या हम इसे मिलियन सिटी भी कहते हैं। ये सबसे अग्रणी नगर, नगरों की जो अलग-अलग हम कहें कि डिविजन्स जो हमने देखे उसमें सबसे अग्रणी नगर होता है मिलियन सिटी या महानगर। और ये जो नगर है ये आसपास के जो छोटे कस्बे या और जो नगर होते हैं विकसित नगर, इन सबसे जो प्रतिस्पर्धा होती है, इन सभी प्रतिस्पर्धाओं से ये बहुत ऊपर उठ जाता है ये महानगर। मतलब आसपास के किसी भी केंद्र से इसकी कोई प्रतिस्पर्धा, कोई कंपटीशन नहीं होता, ये इतनी अधिक विकसित अवस्था में होता है मिलियन सिटी या महानगर। यहाँ पर प्रमुख रूप से हम कहें तो जो वित्तीय संस्थान होते हैं, प्रादेशिक जो प्रशासकीय कार्यालय होते हैं, यातायात के, यातायात का एक वृहद केंद्र बिंदु होता है, चाहे हम वायु मार्ग की बात करें, रेल मार्ग की बात करें या सड़क मार्ग की बात करें, इन सभी का एक प्रमुख रूप से बहुत ज़्यादा विकसित अवस्था के रूप में एक केंद्र बिंदु के रूप में होता है महानगर। यहाँ की जनसंख्या जैसे हमने मिलियन सिटी कहा तो 10 लाख से अधिक होती है। अगर हम भारत में देखें तो भारत में वर्तमान में 35 इस प्रकार के महानगर जो है वो इस श्रेणी में आते हैं, हाँ, जिसमें प्रमुख उदाहरण जैसे लखनऊ है, पटना है, हैदराबाद है, ये सभी नगर जो हैं वो मिलियन सिटी के उदाहरण हैं। 1800 की यदि हम बात करें, सन 1800 में लंदन जो है वही आ, मिलियन सिटी था, एकमात्र महानगर था। और 1850 में हम देखें तो पेरिस भी इस श्रेणी में आ गया। आ, उसके बाद 1860 में न्यूयॉर्क इस श्रेणी में आ गया। तो इस प्रकार से आ, संख्या जो है पूरे विश्व में ही नहीं, अभी वर्तमान में हम भारत की यदि बात करें तो इसमें भी इनकी संख्या, इस प्रकार के महानगर की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। इसके बाद आता है सन्नगर या कॉनर्बेशन। सन्नगर का विकास हम ऐसे क्षेत्र में कह सकते हैं जहाँ पर एक जो बड़ा नगर होता है और वो अपने आसपास के जो प्रमुख नगर होते हैं, प्रमुख बड़े नगर होते हैं, वो नगर, मुख्य नगर जो है वो इतना विकसित हो जाता है, इतनी विकसित अवस्था में पहुंच जाता है कि वो आसपास के जो बड़े नगर होते हैं उनको भी अपने में समाहित कर लेता है, अपने में शामिल कर लेता है। और हम भारत में देखें तो जैसे दिल्ली है, गाजियाबाद है, कोलकाता है, ये प्रमुख रूप से सन्नगर या कॉनर्बेशन के उदाहरण हैं। और यदि हम विश्व में चले जाएं तो ग्रेटर लंदन है, मानचेस्टर, शिकागो, टोक्यो, ये भी इसी प्रकार से प्रमुख सन्नगर के उदाहरण हमें मिलते हैं। इसके बाद आता है विशाल नगर या मेगालोपोलिस। मेगालोपोलिस जो है या विशाल नगर की जब हम बात करते हैं तो इस शब्द का ही सर्वप्रथम प्रयोग जो है वो 1957 में जीन गॉटमैन ने किया था।
ये एक विशाल नगरों का आ, हम कह सकते हैं कि एक प्रदेश होता है जिसमें कई सन्नगर मिले हुए होते हैं। जैसे एक संग एक सन्नगर में एक बड़े नगर के साथ और कई बड़े नगर मिल जाते हैं। ठीक उसी प्रकार मेगलोपोलिस या विशाल नगर में एक कई सन्नगर जो है वो आपस में मिल जाते हैं। और जिन गॉटमैन ने उत्तर पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका में जो विशाल आकार में फैले हुए नगर हैं, जैसे हम उत्तर में चले जाएं, उत्तर में बोस्टन है, दक्षिण में वाशिंगटन है, यहाँ तक के जो नगरीय क्षेत्र थे इन आ, इन सभी के लिए इन्होंने सबसे पहले इस शब्द का या मेगलोपोलिस शब्द का प्रयोग किया। और इसी प्रकार से हम देखें तो एक और मेगलोपोलिस जो है वो जा, आ, जापान जो है वो जापान के होन्शू द्वीप में हमें मिलता है। और इस होन्शू द्वीप में जो ये मेगलोपोलिस नगर है इसका मुख्य केंद्र टोक्यो और योकोहामा नगर है। इसके बाद और सबसे बड़ा हम कह सकते हैं नगर का स्वरूप, हाँ, जिसे मेगा सिटी कहते हैं। ये मेगा सिटी को हम एक नवीन शब्दावली के रूप में प्रयोग करते हैं और ये ऐसे नगरों के लिए प्रयोग में लाई जाती है जिनकी कुल जनसंख्या एक करोड़ और उससे भी अधिक होती है। सबसे पहले यदि हम बात करें तो 1950 में न्यूयॉर्क नगर जो है वो इस श्रेणी में आया था, जब उसकी जनसंख्या एक करोड़ पच्चीस लाख हो गई थी। और यदि हम वर्तमान में बात करें तो वर्तमान में विश्व में इस तरह के 25 नगर हैं और इनकी जो संख्या है वो विकसित देशों में ही हमें अधिक देखने को मिलती है। अगर हम विकासशील देशों की बात करें तो मेगा सिटी की संख्या जो है उन ऐसे देशों में हमें बहुत कम देखने को मिलती है। तो ये हो गया नगरों का विभाजन, नगरों का वर्गीकरण निचले स्तर से लेकर ऊपरी स्तर तक। अब हम नगरीय क्षेत्रों के कार्यों की बात करते हैं। तो जब हम नगरीय क्षेत्रों के कार्य पर चर्चा करें तो हम देखेंगे कि कोई भी जो नगर होता है उसे हम किसी एक स्पेशली किसी एक कार्य के आधार पर उसका विभाजन नहीं कर सकते। मतलब यदि हम प्रशासन से संबंधित यदि किसी नगर में कोई कार्य किए जा रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि वहाँ पर सिर्फ प्रशासनिक कार्यालय या सरकारी कार्यालय ही वहाँ पर होंगे, वहाँ किसी प्रकार की मेडिकल फैसिलिटी या स्वास्थ्य के साथ साथ चिकित्सा के साथ साथ शिक्षा से संबंधित कोई सुविधाएं जो है वो वहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी, न्यायालय वहाँ पर नहीं मिलेगा, बहुत सारे उद्योग या विनिमय से संबंधित जो सुविधाएं हैं वो वहाँ पर नहीं मिलेंगी, ऐसा नहीं है। लेकिन अगर हम कार्यों के आधार पर नगरों का विभाजन करते हैं तो उसमें हमें एक विशेष चीज़ देखने को मिलती है कि कोई उस नगर में कोई जिस आधार पर उस, जिस कार्य के आधार पर उस नगर का नामकरण किया गया है, चाहे वो प्रशासनिक नगर हो, धार्मिक नगर हो, सांस्कृतिक नगर हो, तो वहाँ पर उस नगर में वो कार्य विशेष रूप से वहाँ पर किया जाएगा और बाकी कार्य भी और अन्य कार्य भी किए जाएँगे, लेकिन विशेषता जो है वो उसी कार्य की वहाँ पर देखने को मिलती है। तो इस आधार पर यदि हम देखें नगरों का वर्गीकरण या नगरीय क्षेत्रों में किए जाने वाले यदि हम कार्य की बात करें तो पहले हम देखते हैं प्रशासनिक नगर। आ, ये प्रशासनिक नगर जो होते हैं वो आ, इस प्रकार के जो नगर हैं वो देश या किसी भी राज्य की राजधानियाँ जो होती हैं वो सभी इस प्रकार के नगर की श्रेणी के अंतर्गत आएँगे। इन नगरों में आ, ये मुख्यालय तो होते ही हैं, साथ ही साथ जो सरकारी इमारतें हैं, चाहे से संसद संसद भवन हो गया, विधानसभा भवन हो गया, या सरकारी विभागों के जो मुख्यालय हैं, कार्यालय हैं, वो सभी इस प्रकार के प्रशासनिक नगरों में मुख्य रूप से देखने को मिलते हैं। और हम सभी को पता है यदि हम राज्य की राजधानी या देश की राजधानी में चले जाएं तो ये सभी का जो संकेंद्रण है वो हमें उन नगरों में देखने को मिलता है। अगर उदाहरण देखें तो विश्व में यदि हम बात करें तो लंदन है, ओटावा है, कैनबरा है, और अगर हम भारत में आ जाएं तो दिल्ली, चंडीगढ़ और हमारे सभी राज्य की राजधानियां इस श्रेणी के अंतर्गत आएंगी। दूसरा है प्रतिरक्षा नगर। प्रतिरक्षा नगर नाम से स्पष्ट हो रहा है कि इस प्रकार के नगर में किसी भी प्रकार की जो सैनिक छावनियां हैं, या हम बात कर लें कि सैनिक दृष्टि से इन नगरों में जैसे नौसेना है, वायु सेना है, थल सेना, जल सेना, या इन सब के जो निवास कह सकते हैं, मुख्यालय, अभ्यास केंद्र, प्रशिक्षण संस्थान, ये किसी न किसी रूप में इस प्रकार के नगर में स्थित होते हैं। और यदि हम बात कर लें इस प्रकार के प्रमुख नगरों की तो हैलीफैक्स हो गया, हमारे भारत में अंबाला है, देहरादून है, जोधपुर है, ये इसी प्रकार के प्रतिरक्षा नगर के ही उदाहरण हैं। इसके बाद तीसरा है सांस्कृतिक नगर। इस प्रकार के जो नगर हैं वो किसी न किसी प्रकार से शिक्षा के केंद्र होते हैं या मनोरंजन के केंद्र हो सकते हैं, कोई धार्मिक केंद्र वहाँ हो सकता है, मुख्य रूप से धार्मिक केंद्र के कारण वो जाने जा सकते हैं। इस प्रकार की सुविधाएं जो हैं वो एक सांस्कृतिक नगर में देखने को मिलती हैं। इसमें भी यदि हम विभाजन देखें तो जैसे शिक्षा नगर है, शिक्षा नगर ये इस प्रकार के जो नगरों का विकास है वो शिक्षा संबंधित कारणों से होता है। जैसे यहाँ पर जो शिक्षा से संबंधित सुविधाओं की बात करें तो बड़े-बड़े प्रसिद्ध विश्वविद्यालय, महाविद्यालय की हम बात कर लें या पुस्तकालय हो सकता है, इन सभी के कारण ये नगर जो हैं वो विकसित होते जाते हैं।
जैसे कि हार्वर्ड हो गया, हार्वर्ड, ऑक्सफोर्ड, कैम्ब्रिज, ये प्रसिद्ध रूप से शिक्षा नगर की श्रेणी में आते हैं। यदि हम भारत में बात करें तो हमारे भारत का अलीगढ़ है, रुड़की है, पंतनगर है, शांति निकेतन, खड़गपुर, पिलानी, ये सभी जो हैं वो यहाँ शिक्षा नगर के प्रमुख उदाहरण हैं। इसके बाद हम बात कर लेते हैं शिक्षा नगर के साथ ही साथ सांस्कृतिक नगर का एक प्रमुख उदाहरण जो है वो धार्मिक नगर होता है। धार्मिक नगर जो है नाम से स्पष्ट हो रहा है कि ये नगर जो है वो धार्मिक महत्व के होते हैं या धार्मिक महत्व के कारण इनको प्रसिद्धि मिली हुई होती है। इसमें जो महान कोई गुरु हो सकते हैं, इनके कारण इनकी प्रसिद्धि हो सकती है। जैसे कि यदि हम बात कर ले वेटिकन सिटी, वेटिकन सिटी जो है वो पोप के कारण, तिब्बत में जो लासा है वो दलाई लामा के कारण, ये सभी जो है वो इनको प्रसिद्धि मिली हुई है। और तीर्थ स्थानों में यदि हम देखें तो जेरूसलम चले जाएं, मक्का है, हमारे भारत में हरिद्वार, वाराणसी, अमृतसर, वैष्णो देवी, मथुरा, वृंदावन, ये सभी जो हैं ये प्रमुख धार्मिक नगरों के उदाहरण हैं।
बच्चों, हमने नगरों पर बात की, नगरीय अधिवास पर चर्चा की कि किस प्रकार के होते हैं, आ, इन्हें किस प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है, कार्य के आधार पर और आकृति के आधार पर इन आ, इनका जो वर्गीकरण है उस पर भी हमने चर्चा की। अब आइए हम बात कर लेते हैं नियोजित नगर पर। अभी थोड़ी देर पहले हमने चर्चा भी की थी नियोजित नगर पर। आ, तो जो नगर जो है पहले से ही योजना के अनुसार बनाए जाते हैं उन्हें नियोजित नगर कहा था कहा जाता है। जैसे कि हमारे भारत में हम चंडीगढ़ को देख लें तो ये भी एक नियोजित नगर है, और अगर हम विश्व स्तर पर बात करें तो कैनबरा भी एक इसका अच्छा उदाहरण है। तो आइए हम चलते हैं इसी प्रकार के दो नियोजित नगर पर, विश्व में जो दो नियोजित नगर हैं उन पर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं और वहाँ किस प्रकार की स्थलाकृति मिलती है या वहाँ मिलने वाली जो सुविधाएं हैं उन पर हम थोड़ी नज़र डाल लेते हैं। इसमें एक प्रमुख नगर है, यदि हम विश्व स्तर पर बात करें नियोजित नगर की तो अदीस अबाबा। अदीस अबाबा जो है वो इथोपिया की राजधानी है और यदि हम इसके शाब्दिक अर्थ पर चले जाएं तो अदीस का हो, अर्थ होता है नया और अबाबा मतलब पुष्प। तो अदीस अबाबा का अर्थ है पूरा शाब्दिक अर्थ जो है वो नवीन पुष्प है। इस नगर की स्थापना 1878 में की गई थी। ये पूरा नगर पर्वतीय घाटी पर स्थित नगर है और यदि हम इसके विकास पर चर्चा कर लें तो इस नगर की
इस नगर के विकास, यहाँ पर मिलने वाली जो सुविधाएँ हैं, उस पर इसकी स्थलाकृति का पूरा प्रभाव हमें देखने को मिलता है। जैसे हम बात कर ले यहाँ के राजकीय मुख्यालय प्याजा की तो ये अरात, आमिस्ट के किलों से चारों ओर से यहाँ पर सड़कें जाती हैं। और यदि हम यहाँ के विकसित बाज़ार पर बात करें तो मरकाटो जो है, वो यहाँ का एक बहुत विकसित बाज़ार है। हाँ और कहा जाता है कि जो उत्तर में काहिरा और दक्षिण में जोहान्सबर्ग है, इसके बीच का यह सबसे बाज़ार सबसे बड़ा बाज़ार है। और बाज़ार के साथ ही साथ हम देखें तो ये शिक्षा का भी एक बहुत बड़ा केंद्र है, जहाँ पर एक विश्वविद्यालय और साथ ही साथ मेडिकल कॉलेज और कई अच्छे स्कूल यहाँ पर स्थापित हैं। ये जिबूती अदिस अबाबा रेल मार्ग का अंतिम स्टेशन भी है। यहाँ पर बोले नामक एक नया हवाई अड्डा भी बनाया गया है। और इथोपिया के इतनी विकसित अवस्था में पहुँचने का प्रमुख कारण यदि हम बात करें तो इथोपिया जो है इथोपिया के मध्य में स्थित होने के कारण इस नगर ने बहुत ही तेज़ी से उन्नति की है और यहाँ पर अन्य कई प्रकार के जो कार्य हैं वो संपन्न किए जाते हैं। और चूँकि इस नगर को नियोजित चूँकि ये नियोजित नगर है या पहले से प्लान के तहत इस नगर को बसाया गया है तो इसकी स्थलाकृति पर्वतीय घाटी होते हुए भी इसकी स्थलाकृति का प्रभाव जो है वो पूरे नगर पर परिलक्षित होता है। अब ऐसे ही हम एक और नियोजित नगर केनबरा की बात कर लें। केनबरा, जैसा बच्चों आप जानते ही होंगे कि केनबरा जो है वो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। हाँ, इसकी आ, इस नगर की जो योजना है वो अमेरिका के वास्तुविद वाल्टर बर्ली ग्रिफिन ने 1912 में बनाई थी। यहाँ की भूदृश्य की जो प्राकृतिक आकृतियाँ हैं उनको ध्यान में रखते हुए इसे उद्यान नगर के रूप में विकसित किया गया था और इस उद्यान नगर में लगभग पच्चीस हज़ार निवासियों के रहने की भी व्यवस्था की गई थी। इस नगर के मुख्य रूप से पाँच केंद्र थे और हर केंद्र के अलग-अलग कार्य थे, लेकिन कुछ दशकों में इस नगर के केंद्र के अलावा कई उपनगर जो हैं इस नगर के आसपास विकसित हो गए हैं और इन सभी उपनगरों के अपने-अपने केंद्र हैं। नगर में बहुत अधिक खुले खुले क्षेत्र हैं और इन खुले क्षेत्रों में कई प्रकार के उद्यान और पार्क को भी विकसित किया गया है। तो हमने देखा अदीस अबाबा जो इथोपिया की राजधानी है और कैनबरा जो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, और ये दोनों ही नगर जो है वो एक विकसित नगर की या हम कहें कि नियोजित नगर की श्रेणी में आते हैं।
तो ये तो हो गई बात कार्यों के आधार पर जब हमने नगरों का वर्गीकरण, उनका विभाजन देखा। अब आकृति के आधार पर यदि हम नगरों का वर्गीकरण देखें तो नगर विभिन्न प्रकार के और आकार के होते हैं। हाँ, जिसमें जैसे हमने ग्रामीण बस्तियों के संदर्भ में बात की थी कि वो रेखीय प्रतिरूप के हो सकते हैं, हाँ, तारक प्रतिरूप के हो सकते हैं, क्रॉस आकार के हो सकते हैं, सर्कुलर या वृत्ताकार हो सकते हैं, अर्धचंद्राकार हो सकते हैं। तो ठीक वैसे ही जिस प्रकार से नगरीय बस्तियां ही बस्तियां भी बसी हुई होती हैं, जिन क्षेत्रों में नगरीय सड़कों, सड़क मार्गों या रेल मार्गों के सहारे या नदियों के सहारे या दो मार्गों के मिलन स्थल पर या एक से कई मार्ग जहाँ पर मिलते हैं या एक नगर से कई दिशाओं में मार्ग जा रहे हैं या कई दिशाओं से मार्ग जो है वो किसी नगर के केंद्र पर आ रहे हैं, तो इन सभी आधार पर ज्यामितीय आकृति के आधार पर भी हमें नगरों के ये वर्गीकरण देखने को मिलते हैं। बच्चों, ये हो गई बात नगरों के आकृति और उनके प्रतिरूप की। अब हम देखें तो वर्तमान समय में हम जैसे जैसे विकास की तरफ अग्रसर होते जा रहे हैं, आगे बढ़ते जा रहे हैं, तो हम देखेंगे स्पेशली जो विकासशील देश हैं वहाँ पर नगरों की अनेक समस्याओं ने जन्म ले लिया है। हम विकास तो कर रहे हैं, अनेक सुविधाओं सुविधाएं भी जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं, हर क्षेत्र में हम विकास कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ इन विका, इस विकास ने अनेक समस्याओं को भी जन्म दिया है। तो आइए हम उन प्रमुख समस्याओं पर चर्चा कर लें। तो हम देखते हैं कि नगरीय क्षेत्रों के बढ़ने से या नगरों के आकार बढ़ने से विकासशील देशों में मुख्य रूप से कौन-कौन सी समस्याएं जो हैं वो उत्पन्न हो रही हैं। तो सबसे पहला पह, पहली समस्या की यदि हम बात करें तो नगरों के आकार बढ़ने से, उनकी वृद्धि होने से क्या दुष्परिणाम या कौन-कौन से गलत परिणाम जो हैं वो हमें देखने को मिलते हैं, उस पर हम बात कर लें। हम देखेंगे कि जैसे जैसे नगरों का आकार बढ़ता जाता है, एक नगर और उसके आसपास के जितने भी छोटे नगर हैं वो भी उसमें शामिल होते जाते हैं। और इन नगरों के इस समूह में हम देखेंगे कि जनसंख्या का भार, उसका घनत्व जो है वो बढ़ता जाता है। और लगातार हम अपने आसपास भी देखते हैं कि जनसंख्या का भार बढ़ने के कारण लोगों के लिए आवास संबंधी समस्या जो है वो उत्पन्न होने लगती है। अब उनके रहने के लिए आवास तो आवश्यक है ही, तो इसका परिणाम हम ये देखते हैं कि एक ही भूमि पर कई बहुमंजिला इमारतें जो हैं वो एक के ऊपर एक खड़ी की जाती हैं। तो आवास की समस्या एक मुख्य समस्या तो होती ही है, और साथ ही साथ हम देखेंगे कि जो जनसंख्या बढ़ रही है और रहने के लिए उनके भूमि की या आवास संबंधी समस्या उत्पन्न होती है तो स्लम जो है गंदी बस्तियों को बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिलता है। और जैसे जैसे एक नगर में गंदी बस्ती का विस्तार होता जाता है तो हम देखते हैं कि उन गंदी बस्तियों में बहुत सारे जो सामाजिक दुष्परिणाम, आर्थिक समस्या तो होती ही है, भौतिक समस्या का भी उन्हें सामना करना पड़ता है। जैसे सीवरेज है, गंदगी की समस्या है, तंग गलियों की समस्या, ऐसी ही अनेक समस्याएँ। और साथ ही साथ चूँकि वहाँ पर रहने वाले लोग जो हैं वो अशिक्षित होते हैं और छोटे से जगह में रह रहे हैं, तो एक सामाजिक दुष्परिणाम भी इसका हमें देखने को मिलता है। बहुत सारी सामाजिक कुरीतियाँ, रीति रिवाज, इन सभी को भी बढ़ावा जो है वो मिलता है। हम अपने देश में ही बात कर लें, अगर और हम कहीं नहीं जाते हैं तो कोलकाता की लगभग एक तिहाई जनसंख्या जो है वो इन गंदी बस्तियों में निवास करती है। और एशिया की सबसे बड़ी गंदी बस्ती या स्लम एरिया जो है वो धारावाई, धारावी है, जिससे हम सभी बहुत अच्छे से परिचित हैं। तो इस प्रकार से नगरों का आकार बढ़ने से ये सारी समस्याएं जो हैं वो जन्म लेती हैं। साथ ही साथ जो मूलभूत सुविधाएं हैं, आवास की समस्या होती ही है, भोजन से संबंधित समस्या, पेयजल और मूलभूत सुविधाओं में भी हमें कमी देखने को मिलती है। दूसरी तरफ दूसरी समस्या की हम बात करें तो उपनगरों का विस्तार और कृषि भूमि का सिकुड़ना। अभी हमने कहा ना कि भाई एक मुख्य नगर और उसके आसपास के जो नगर हैं वो उसमें क्रमशः जुड़ते जाते हैं, क्योंकि जब मुख्य नगर में आवास से संबंधित समस्या उत्पन्न होती है या बहुत ज़्यादा शोरगुल या भीड़-भाड़ जैसी समस्या उत्पन्न होने लगती है, तो लोग जो हैं वो आसपास के उपनगरीय क्षेत्रों की तरफ प्रवास करने लगते हैं। अब आसपास के उपनगरीय क्षेत्र की तरफ प्रवास कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, इसका मतलब है कि वो आसपास के जो नगरीय या उपनगरीय क्षेत्र हैं उन पर फैलते जा रहे हैं और वहाँ पर उनके फैलाव होने से लगातार जो कृषि भूमि है उनको कैप्चर कर लिया जाएगा, उस पर अधिग्रहण कर लिया जाएगा और कृषि भूमि पर अधिग्रहण करने से हम देखेंगे कि लगातार कृषि भूमि में कमी जो है वो होती जाती है। अब कृषि भूमि में कमी हो रही है और जनसंख्या का दबाव लगातार बढ़ रहा है, तो उनके लिए भोजन से संबंधित समस्या भी लगातार उत्पन्न होने लगती है। और चूंकि वो मुख्य नगर से उपनगरों की तरफ बढ़ रहे हैं तो नेचुरली है कि आवास की भी संबंध, समस्या जो है वो उत्पन्न होने लगती है। और कृषि भूमि के अधिग्रहण के बाद पेयजल या बिजली से संबंधित, स्वास्थ्य या मनोरंजन के साधन से संबंधित जो समस्याएं हैं, ये सभी समस्याएं लगातार बढ़ती जाती हैं।
और एक नगर की जो हम कह सकते हैं कि एक उचित व्यवस्था, उचित प्रशासन व्यवस्था, एक प्रबंधन की जो व्यवस्था है वो पूरी तरह से चरमरा जाती है। फिर अगला हम देखते हैं सामाजिक कुप्रभाव। तो जहाँ अभी हमने बात की थी ना, जनसंख्या का दबाव बढ़ रहा है, आवास की कमी और आवास की कमी से मलिन बस्तियों का विस्तार, तो इन मलिन बस्तियों के विस्तार से बहुत सारी सामाजिक कुरीतियाँ या सामाजिक कुप्रभाव भी हमें देखने को मिलते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो रहने वाले लोग हैं, आ, मतलब लगातार ये समस्या उत्पन्न हो जाती है कि हम इनके स्वास्थ्य से संबंधित या शिक्षा संबंधित आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाते, इनके रोजगार व्यवसाय से संबंधित आवश्यकताओं की पूरी पूर्ति जो है वो नहीं कर पाते, और इस कारण से लोगों में असंतोष या शोषण से संबंधित जो समस्याएँ हैं वो लगातार बढ़ती जाती हैं और सामाजिक दुष्परिणाम जो है वो इसके हमें बहुत बड़े पैमाने पर देखने को मिलते हैं। और एक अगली समस्या जो है वो मलिन बस्तियों की, इस पर हमने पहले भी चर्चा कर ली है। तो ये मलिन बस्तियों की जो समस्या है, लगातार जहाँ नगरों का विकास होगा, उद्योग धंधे बढ़ते जाएंगे, औद्योगिकरण बढ़ता जाता है, वहाँ काम करने वाले लोग आवास की कमी के कारण एक छोटे से, छोटे से कमरे के एक घर में आठ से दस सदस्य जो हैं वो वहाँ पर निवास करते हैं और वो एक ऐसा क्षेत्र होता है जहाँ पर चलने के लिए गलियाँ भी सही तरह से विकसित नहीं होती हैं, एक तंग गलियाँ होती हैं, सीवरेज की समस्या होती है और चूँकि वहीं वहीं पर लोग रहते हैं तो बहुत सारी महामारियाँ या गंदगी के फैलने से संबंधित बीमारियों के फैलने का भी डर जो है वो हमेशा लगा रहता है। तो ये समस्याएं हमें मुख्य रूप से लगातार नगरीकरण के परिणाम स्वरूप देखने को मिल रही हैं और हम ये कह सकते हैं कि अगर हम विकास कर रहे हैं, नगरीकरण की तरफ बढ़ रहे हैं, औद्योगिकरण की तरफ बढ़ रहे हैं, तो हमें इन सभी समस्याओं का एक उचित प्रबंधन करते हुए हमें नगरों का विस्तार करना होगा। अदरवाइज़ हमारे इस विकास के कोई औचित्य, कोई मायने नहीं रह जाते, क्योंकि एक तरफ तो हम विकास कर रहे हैं और दूसरी तरफ हमें चाहे वो सामाजिक स्तर पर हो या सामाजिक कुरीतियों की हम बात करें या हम भौतिक गिरावट की बात करें या राजनैतिक गिरावट की बात करें, इस पर हम लगातार नीचे निम्न स्तर की तरफ बढ़ते जा रहे हैं, तो वो विकास जो है वो किसी अर्थ का नहीं रह जाता। तो हमें एक उचित प्रबंधन, एक कुशल प्रबंधन की हम बात करें तो ज़्यादा सही होगा कि एक उचित पॉलिसी बनाते हुए, प्रबंधन की व्यवस्था करते हुए हमें अपने इस नगरीकरण और औद्योगिकरण की तरफ बढ़ना होगा और इन समस्याओं से निजात पाना ही होगा, तभी हम विकास की एक उचित अवस्था को पा सकते हैं।
बच्चों, ये मानव बस्तियों का चैप्टर था आज जो हमने पढ़ा, जिसमें हमने ग्रामीण बस्तियों के विषय पर बात की, नगरीय बस्तियों के विषय पर बात की। तो छोटे प्रश्नों के रूप में आपको इस प्रकार से पूछा जा सकता है, जैसे किसी एक नगर का नाम दे दिया और ये किस प्रकार का नगर है, जैसे सांस्कृतिक नगर है, शैक्षणिक नगर है, धार्मिक नगर है, या आपसे पूछा जा सकता है प्रशासनिक नगर के कोई दो उदाहरण दीजिए। अगर हम बड़े प्रश्नों के रूप में बात करें तो ग्रामीण बस्तियों के प्रतिरूप को समझाइए। तो जहां अगर प्रतिरूप की बात होती है तो आपको जो हमने अभी देखा था, रेखा आकृति के माध्यम से, डायग्राम के माध्यम से आपको अपने उत्तर को रिप्रेजेंट करना होगा। और साथ ही साथ जब आप अलग-अलग प्रकार के नगरों की, नगरों की जब हम कार्य की बात कर रहे हैं या ग्रामीण बस्तियों के वर्गीकरण की बात करेंगे तो आपको अपने उत्तर में उदाहरण का जो समावेश है वो जरूर करना होगा। उदाहरण देते हुए और डायग्राम बनाते हुए आपको अपने उत्तर को रिप्रेजेंट करना होगा।